क्या आपके मन में भी ये सवाल है कि क्लास टेंथ के बाद आर्ट सब्जेक्ट में पढ़ाई करना कैसा रहेगा? क्लास टेंथ के बाद आर्ट्स लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? क्या आर्ट्स लेने से करियर ऑप्शन होंगे? क्या आर्ट्स लेने से आपका करियर बेटर हो सकता है या फिर आपकी लाइफ बर्बाद हो जाएगी? अगर आपकी भी मन में इस तरीके के सवाल हैं तो दोस्तों ये वीडियो मैंने सिर्फ आपके लिए बना है। आपको ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपकी थिंकिंग पूरी तरीके से चेंज हो जाएगी। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपना थोड़ा सा समय निकाल के इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush Arena YouTube चैनल। ना मैं आपको इस वीडियो को लाइक करने को कहूँगा, ना चैनल को सब्सक्राइब करने को कहूँगा। अगर वीडियो देखने के बाद आपको लगे कि लाइक करना चाहिए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करने का मन करे तब भी कर दीजिएगा। देखो गाइस, अगर आपने अभी टेंथ पास किया है या फिर आप जानना चाहते हैं कि क्लास टेंथ के बाद आर्ट्स स्ट्रीम लेना सही रहेगा कि नहीं रहेगा, तो मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि अगर आपको आर्ट्स सब्जेक्ट पढ़ने में अच्छा लगता है, अगर आपको हिस्ट्री पढ़ना अच्छा लगता है, इकोनॉमिक्स पढ़ना अच्छा लगता है, जियोग्राफी पढ़ना अच्छा लगता है, तो दोस्तों आपको आर्ट्स से बेहतर कुछ और मिल ही नहीं सकता। लोगों के मन में एक सवाल होता है कि आर्ट्स अच्छा होता है कि नहीं होता है, तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, कोई भी सब्जेक्ट बुरा नहीं होता है, चाहे आप आर्ट्स ले लो, चाहे कॉमर्स ले लो, चाहे साइंस ले लो। अगर आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हो तो उससे आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा, उससे आपका कुछ नुकसान होने वाला नहीं है। तो बात यहाँ पर आती है कि आर्ट्स लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो मैं फिर से वही बात कहूँगा, अगर आपको आर्ट्स पढ़ना अच्छा लगता है, अगर आपको आर्ट्स के सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आता है, तो दोस्तों आपको साइंस और कॉमर्स की तरफ तो देखना भी नहीं है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ठीक है, मेरा आर्ट्स पढ़ने में मन लगता है, मुझे आर्ट्स अच्छा लगता है, लेकिन क्या आर्ट्स में करियर ऑप्शन है? क्या आर्ट्स लेकर मैं अपना करियर बना सकता हूँ, बना सकती हूँ? इस तरीके के सवाल आपके भी मन में आ रहे होंगे ना, और इस तरीके के सवाल आपके मन में आना लाजमी है और आने भी चाहिए। इस बारे में भी बात करेंगे इस वीडियो में, इसीलिए वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए। देखो गाइस, अगर आपका आर्ट्स में मन लगता है, अगर आपको साइंस में इंटरेस्ट नहीं है, कॉमर्स में इंटरेस्ट नहीं है, तो मान लो कि आप किसी के दबाव में आकर, किसी के कहने पर, किसी दोस्त को देखकर, किसी रिश्तेदार के कहने पर आप साइंस स्ट्रीम ले लेते हो, तो भाई आपको तो साइंस पढ़ना अच्छा लगता ही नहीं है। पढ़ाई तो आपको करनी है ना कि आपके रिश्तेदार या फिर आपके दोस्त या फिर आपके कहने वालों को करनी है। पढ़ाई तो आपको करनी है, एग्जाम तो आपको देना है। अगर आप आर्ट्स की जगह साइंस ले लेते हो जो कि आपका मन नहीं है, और जब आपको एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आएंगे तब भी आपको ताना सुनने को मिलेगा कि अच्छे से पढ़ाई नहीं की है। अरे भाई, जब आपका उसमें इंटरेस्ट है ही नहीं तो आप चाह कर भी अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाओगे। और आपका इंटरेस्ट आर्ट्स में है तो आपको आर्ट्स ही लेना चाहिए। अब बारी आती है आपके दूसरे क्वेश्चन की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या आर्ट्स में करियर ऑप्शन होते हैं।
तो देखो दोस्त, मैं आपसे बस एक ही बात कहना चाहूँगा कि आज के ज़माने में करियर ऑप्शन किस फील्ड में नहीं है, सब चीज़ में आपका करियर ऑप्शन है। पढ़ाई में तो करियर ऑप्शन है ही, चाहे आप कुछ भी पढ़ाई कर लो, पढ़ाई के अलावा भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें करियर ऑप्शन बहुत है। आप भी देख ही रहोगे, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम लोग यहाँ पर बात करें Arts स्ट्रीम की, क्या Arts स्ट्रीम में करियर ऑप्शन है? तो मेरे भाई, मेरे बहन, Arts स्ट्रीम में बहुत ज़्यादा करियर ऑप्शन है। इनफैक्ट मैं ये भी कह सकता हूँ कि जितने करियर ऑप्शन और किसी फील्ड में नहीं है, arts में सबसे ज़्यादा है। Arts लेके आप जो चाहो वो बन सकते हो। अगर हम एक आध दो को हटा दें, उसके अलावा करीब करीब आप सब कुछ Arts स्ट्रीम लेकर बन सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट की इच्छा होती है कि हमको भाई सरकारी नौकरी करना है, तो करो ना यार, रोका किसने है आपको? सरकारी नौकरी की वैकेंसी जब आए, आप एलिजिबल हो गए तो आप अप्लाई करो, जो भी एग्जाम होता है तो एग्जाम क्लियर करो, Interview होता है तो Interview क्लियर करो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपकी जॉब लग जाएगी। तो कहने का मतलब है कि arts में बहुत सारे करियर ऑप्शन है, लेकिन शर्त एक है यहाँ पर। यहाँ पर शर्त ये है कि आपको अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी। आप arts ले रहे हो तो ये मत सोचो कि भाई arts ले रहे तो ऐसे ही हो जाएगा, ना दोस्त, ऐसे नहीं होगा। आपको arts में पढ़ाई करनी पड़ेगी। देख लो कि कितना कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, इसलिए आपको पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। आपका जो भी सब्जेक्ट हो, arts है तो arts, कॉमर्स है तो कॉमर्स, साइंस है तो साइंस, जो भी सब्जेक्ट है आपको पढ़ाई अच्छी तरीके से करनी पड़ेगी, तभी आपको सफलता मिलेगी। लेकिन हाँ, इस चीज़ का मैं गारंटी दे सकता हूँ कि अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे, मेहनत करोगे तो आप ज़रूर सफल हो जाओगे। Arts से क्या नहीं बन सकते? Arts में अगर आप आईएएस बनना चाहते हो, आप IAS Officer बन सकते हो, आप IPS Officer बन सकते हो, आप टीचर बन सकते हो, आप कॉलेज में प्रोफेसर बन सकते हो, दोस्तों आप आईबी डिपार्टमेंट इंटेलिजेंस ब्यूरो में जा सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप बैंकिंग जॉब कर सकते हो। इस तरह की बहुत सारे जॉब है, Railway में जॉब कर सकते हो, बहुत सारे करियर ऑप्शन है जो कि आप कर सकते हो। इसलिए इस बात का तो आप टेंशन लो ही मत कि arts में करियर ऑप्शन है कि नहीं। आज के टाइम में ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जो कि Arts स्ट्रीम से पढ़ाई किए थे। मेरे ही दोस्त हैं, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, मेरे एक दोस्त है जिन्होंने Arts स्ट्रीम से पढ़ाई की थी और आज उनकी 75,000 की जॉब लगी हुई है। एक और मेरा दोस्त है जो कि गवर्नमेंट टीचर है, एक और मेरा फ्रेंड है जो कि एलआईसी में जॉब कर रहे हैं। तो ये सारे लोग arts से पढ़ाई किए हैं। तो आपको इस बात का तो टेंशन लेना ही नहीं है कि Arts स्ट्रीम से पढ़ाई करके जॉब मिलेगी कि नहीं मिलेगी। अगर आप मेहनत करोगे, अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे तो आपको जॉब डेफिनेटली मिलेगी। मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर आपका इंटरेस्ट arts के पढ़ाई में है तो दोस्तों आपको बिना किसी हेजिटेशन के, बिना ज़्यादा दुविधा के Arts subject में ही पढ़ाई करनी चाहिए। आप किसी को देखकर, अपने दोस्त को देखकर, किसी के कहने पर, किसी के दबाव में आकर अगर कोई अलग सब्जेक्ट ले लेते हो तो उससे आपका ही नुकसान होगा। जैसे कि मैंने बोला, पढ़ना तो आपको है, पढ़ाई तो आपको करनी है, एग्जाम तो आपको देने हैं, तो अगर आप ऐसा कुछ ले लेते हो जो कि आपको पढ़ने में मन लगेगा ही नहीं तो दोस्तों आपके लिए प्रॉब्लम बढ़ सकती है।
इसीलिए आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी सुविधा के अनुसार, अपने इंटरेस्ट के अनुसार लोगे तो आपका पढ़ने में मन भी लगेगा और आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे तो दोस्तों आपको इसका बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। एक और चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि अगर आपका इंटरेस्ट है गवर्नमेंट जॉब पाना, तो आपको भी पता है कि सभी गवर्नमेंट जॉब में आपको करंट अफेयर्स, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछते ही हैं। इसीलिए हम अपने Telegram चैनल पे करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछकर फ्री में आपकी तैयारी कराते हैं। इसलिए अगर आप अपनी जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स अच्छा करना चाहते हैं तो हमारे Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा उसका। आपको Telegram पे सिंपली जाके सर्च करना है Ayush Arena, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसके अलावा आपको एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि आप हमारी वेबसाइट पर जाइए, गूगल पे जाके सिंपली सर्च कीजिए how to become in India dot in, Ayush Arena website मिल जाएगी। वहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल हैं जो कि आपके बहुत काम के हो सकते हैं। आपको कुछ भी बनना हो, I A S, I P S, police, bank manager, R T O officer, C B I officer, कुछ भी बनना हो उस पर सभी कुछ की डिटेल आपको दी हुई है। तो एक बार वेबसाइट पे जाइए, नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो वहाँ पे सर्च बॉक्स मिलेगा, आपको जो भी जानना हो, जो भी बनना हो वहाँ पे टाइप कीजिएगा, उससे रिलेटेड आपके सामने आर्टिकल आ जाएंगे। तो एक बार ज़रूर से वेबसाइट पर जाइएगा और एक बार डिस्क्रिप्शन भी ज़रूर से चेक कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे आपके काम की वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि इस वीडियो मैंने आपसे जो भी बातें कही वो मेरी पर्सनल राय है। जो भी सब्जेक्ट ले एक बार खुद से सोच ले, सब कुछ समझ ले, उसके बाद ही डिसाइड करे, क्योंकि दोस्तों फ्यूचर आपका है, पढ़ाई आपको करनी है। मेरी जो समझ में था मैंने आपको बता दिया, लेकिन फाइनल निर्णय आपका ही होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको फ्यूचर में क्या करना है, और चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।